हेलो एवरीवन, अगर आप आज ये उम्मीद पाल के बैठे हुए हैं कि आज उनहत्तर हज़ार कट ऑफ मामले की सुनवाई होगी तो उस उम्मीद को ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि आज आपके केस की सुनवाई नहीं होगी। नोटिस आ चुकी है जिसमें डिवीज़न बेंच जो तीन बजकर पंद्रह मिनट पर माननीय इरशाद अली और पंकज जायसवाल जी की बैठती है, वो आज बैठेगी नहीं, आपके केस की सुनवाई नहीं होगी। तो जो आप इतने दिनों से आपका केस चल रहा है और आप परेशान होकर आज एक उम्मीद लगाए थे कि केस आगे बढ़े, वह उम्मीद ख़त्म हो चुका है। नोटिस आ गई है जिसको आप पढ़ सकते हैं। Division bench comprising Honorable Mr. Justice Pankaj Jaiswal and Honorable Mr. Justice Irshad Ali will not be constituted in court number 1 at 3:15. Okay, and the case shown before their lordship will stand out. तो ये आज केस टेकअप नहीं होगा, यही इन्फॉर्मेशन देना था। अपने आप को मजबूत कर लीजिए, क्योंकि यहाँ की न्यायपालिका और राज्य सरकार और विधायिका किसी को आपकी परवाह नहीं दिखाई दे रही है। सब अपने हिसाब से कार्य कर रहे हैं, हम और आप परेशान हो रहे हैं। तो बेहतर है कि और कुछ आगे तैयारी करते रहें। और अब इस केस की क्या स्थिति है, कुछ चंद वकीलों ने, चंद लोगों ने एक प्लानिंग के तहत पूरे चार लाख लोगों को परेशान करके रखा है। देखते हैं क्या होता है, लेकिन तकलीफ़ की बात है कि केस सुना ही नहीं जा रहा है, उसकी अहमियत ही ख़त्म हो चुकी है। हम देखते हैं सरकार कब तक इस तरह से मुख मोड़े रहती है उनहत्तर हज़ार से। और यह भी तय है कि सरकार अब एडवांटेज इसका सरकार को नहीं मिलेगा, इस वजह से वो इंटरेस्ट कम दिखा रही है। वो अगर इसी तरह रहा तो यह भी उम्मीद हो सकता है कि इसको विधानसभा चुनाव तक खींच कर ले जाएगी, क्योंकि तब उसको एडवांटेज लेना होगा। हालांकि इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन एक इंटेंशन है। हो सकता है कि इसको विधानसभा चुनाव से छः महीने आठ महीने पहले फाइनल कराया जाए ताकि उसका एडवांटेज मिले। चलिए फ़िलहाल आज की तो यही अपडेट है कि आज केस की सुनवाई होगी नहीं। धन्यवाद।